आज मैं बनाने जा रही हूँ एक सुंदर सा लैंब जो की प्लास्टिक के बॉटल से बनाऊंगी, ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही किफायती होता है, चलिए दिवाली के इस मौसम में हम बनाते हैं एक छोटा सा लैंब इसके लिए मैंने लिया है plastic का एक माजा का खालि bottle जिसे मैं bottom side से cut कर रही हूँ अब middle portion को भी cut कर लेंगे इस तरीके से अब हम top portion को भी cut कर लेंगे यह हमने cut कर लिया है अब bottle के periphery के size का हम एक circle से cut कर लेंगे दो सरकल सेफ हम कट करेंगे और उस पे ग्लू लगाकर कलरफुल पेपर में चिपका देंगे इस तरीके से और इसे हम कट कर लेंगे सरकल सेफ में ये दो हमने कट कर लिया है अब बॉटल को कलर कर लेंगे Color आप अपने मन पसंद का कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं इस bottle के ऊपर self carving बनी हुई है इसलिए मैं carving के ऊपर कर रही हूँ आप normal bottle के ऊपर अपने मन पसंद से color कर सकते हैं यह देखिए कुछ इस तरीके से दिखता है यह अब मैं battery operated candle को लेकर circle बना लूँगी और उसे cut कर लूँगी और cut करने के बाद इसमें fit कर दूँगी इस तरीके से bottle के निचले side पे हम glue लगाएंगे और battery operated portion को हम cover कर लेंगे इस तरीके से ये fix हो चुका है इसके outer area पे हम glue लगा लेंगे और jute thread डाल कर fix कर लेंगे अच्छे से fix हो जाता है इसे हम इस तरीके से करेंगे ये देखिए fix हो गया अब upper portion पे हम glue लगाएंगे और उस पे भी हम circle को fit करेंगे ये हमने fix कर लिया ये देखने में कुछ इस तरीके से लगेगा अब हम cap पे glue लगा लेंगे और उस पे जूट thread लपेट लेंगे हर तरफ हम लपेट लेंगे इस तरीके से अब हम इसे decorate करेंगे मैं beat string से कर रही हूँ आप चाहें तो अपने पसंद का कुछ भी यूज़ करके इसे decorate कर सकते है ये बनने के बाद बहुत खुबसूरत लगता है ये देखिए इस center में sequence लगा रही हूँ golden color कर ये इस portion में भी हम लगा लेंगे पूरे bottle को आप अपने according decorate कर सकते है ये हमने सब जगा लगा लिया अब bottle के cap को भी हम color कर लेंगे ये हो चुका है अब इसमें हम glue लगा लेंगे और fix कर लेंगे अपर portion पे अब एक wire से हम handle बनाएंगे इस तरीके से यहां पे हम इसे fix करेंगे निडल के सहायता से हम hole कर लेंगे और इसे fix कर लेंगे glue लगा कर fix करेंगे ये देखिए एक खुबसूरत सा lamp बन कर तयार है बहुत ही किफायती तरीके से बनाया गया ये lamp है बहुत सुंदर बना है ये देखने में बहुत ही खुबसूरत लगता है रात की रोशनी में ये बहुत ही खुबसूरत लग रहा है आने वाली दिवाली में आप भी इसे अपने घर में बनाईए और दिवाली enjoy कीजिए Happy दिवाली to you all